चंद्रमा के बारे में काफी कुछ खोज लिया गया है लेकिन अभी भी ऐसे तमाम रहे से चिपे हुए हैं जिसके बारे में हमें नहीं पता है उन्हें जानकारियों को चंद्रम पर पहुँचा भारत का विक्रम लैंडर और प्रग्यान रोवर देने वाला है क्या ब्रम्हांट की उत्पत्ती का समातन सत्य चांद की सतर में छिपा है क्या चांद की धरातल का विश्टलेशन ब्रम्हांट की अवूज पहेली को सुलजाने का प्रवेश द्वार है क्या धर्ती पर मौचूद जल, जंगल, जमीन, खूल और खुश्पू का तार चंडरमा के इस वीरान संसार से भी जुडता है चांद पर पानी की खूज के बाद भारती अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानि इस रो अब चांद पर जमी वर्फ का विश्टलेशन करने में जुटा है चांद की सतर की बनावत को समझने में लगा है अभी तक चंडरमा से जुड़ी कई हैरान कर देने वाली जानकारियां सामने आई है दावा किया जाता है कि चंडरमा की मिट्टी में कई तरह के खनिज है और यही वज़ा है कि चांद पर पहुँचने के लिए तमाम देशु में होड लगी है चंड की सतय पर पानी होने के भी सबूत मिल चुके है देज्यानिकू का मानना है कि चंड पर जीवन के सबूत भी मिल सकते है अंतरिक्ष में चंडरमा धर्ती का सबसे करीबी पडोसी है पिछले छे दशकों में एंसानों ने सौ से भी अधिक मून मिशन को अंजाम दिया है सभी मिशन को काम्याबी नहीं मिल लेकिन इन मिशन ने चांद को सबसे ज़ादा खोजा जाने वाला स्थान जरूर बना दिया बावजूद इसके चंडरमा हमारे लिए आज भी रहस्य बना हुआ है क्योंकि उसके दक्षरी छोड की पूरी सच्चाई से दुनिया अब तक अंजान है विज्ञान कहता है कि चांद पर मिट्टी है चांद पर पानी है सवाल है कि अगर वहां मिट्टी भी है और पानी भी है तो जिन्दगानी क्यों नहीं क्या भारत का चंद्रयांत्री इस सवाल का जवाब पता करने वाला है चंद्रमा प्रित्वी के चारों और चक्कर लगाता है लेकिन हमें चांद का एक ही हिस्सा दिखाई देता है चांद का दूसरा हिस्सा धर्ती से दिखाई नहीं देता इसे चांद ये डार्क साइड कहते हैं जिसे धर्ती से देखना मुम्किन नहीं है चंद्रमा का जो हिस्सा हमें धर्ती से नजर नहीं आता उसे वेग्यानिकू ने चांद का डार्क साइड नाम दिया है चंद्रयान 3 का विक्रम लेंडर चांद के दक्षणी द्रो पर उत्रा है। चंद्रमा का ये हिस्सा उसका सबसे ठंधा इलाका है, क्योंकि यहां सूरज की रोशनी बहुत कम पहुंचती है। सूरज की किरण तिर्ची पढ़ने की वज़े से चांद के दक्षणी द्रो के ज्यादा तर हिस्सों पर काफी अंधिरा रहता है। यही वज़े है कि यहां का तापमान भी काफी कम होता है। अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा की एक रेपोर्ट के मुठाबिक दक्षणी द्रो के कुछ हिस्सों पर सूरज की रोशनी आती है। जहां सूरज का प्रकाश पहुंचता है, वहां का तापमान करीब 24 डिगरी सेलसियस रहता है। लेकिन चांद के दक्षणी द्रो के ज्यादा तर हिस्सों पर सूरज की रोशनी नहीं पढ़ती और इस वज़े से वहां का तापमान माइनस 248 डिगरी सेलसियस तक पहुंच जाता है। नासा के मुताबिक चांद के दक्षणी द्रो पर बर्फ है। लाके में जाना और जानकारी जुटाना अब तक के हुए सभी मूर मिशन के बीच मील का पत्थर जैसा है। और स्पेस साइंस की दुनिया में ये ऐसा करिश्मा है जिसे अभी तक कोई देश नहीं कर सका था। शांद के दक्षणी द्रू वाले हिस्से में बड़े बड़े क्रेटर हैं जिन्हें आम बूल चाल की भाशा में गठा कहा जाता है। ज्यादा तर गठे ऐसे हैं जहां अर्बों साल से अंधेरा है। अमेरिका के नासा के मुताबिक घुप अंधेरे के बीच यहां बर्फ का जमा हो सकता है। अंदाजा ये भी है कि चांद के दक्षणी दुरू पर अर्बों सालों से पानी बर्फ के रूप में जमा हो सकता है। जिसके अध्यान से सौर मंडल से जुड़े और भी कई रहस से खुल सकते हैं। यानि भारत का चंद्रयांत्री चांद के उस हिस्से में पहुँचा है जो हमें नहीं देखता है। सवाल है आखिर चंद्रमा का एक ही हिस्सा हमें क्यों देखता है। चांद घुद भी अपनी धूरी पर भूमता है। और प्रित्वी के गुरुत्वाकर्शन बल के कारण चंद्रमा उसके चारों और चक्कर लगाता रहता है। धर्ती का यही गुरुत्वाकर्शन बल हमें चांद के दूसरे तरफ को देखने नहीं देता। दरसल चांद में प्रित्वी से जोड़ा एक गुरुत्वाकर्शन केंद है। गुरुत्वाकर्शन केंद चांद के बीच में नहीं बलकि उस हिस्से में है जो धर्ती की तरफ है। प्रित्वी का गुरुत्वाकर्शन बल चांद को अपनी तरफ खींचे रखता है। इसरों के मुताबिक चंद्रयान 3 के तीन एहम मकसद है। पहला विक्रम लैंडर की चांद के दक्षणी सत्य पर सुरक्षित और सौफ्ट लैंडिंग। दूसरा प्रज्ञान रोवर को चांद की सत्य पर चला कर दिखाना। तीसरा विज्ञानिक परिक्षन करना जिसकी धमा के दार शुरुवात हो चुकी है। चांद की सत्य पर पहली बार सौफ्ट लैंडिंग करने में कामयाब हो गया। ये वो वक्ष था जब सोवियत संग और अमेरिका के बीच शीत युद्ध चल रहा था। दोनों देशों में धर्ती के साथ साथ स्पेस रिसर्च को भी लेकर एक और लगी थी। इस होड का सब से एहम हिसा चांद तक पहुंचने की दौर थी। सोवियत संग को पीछे चोड़ने के लिए तब अमेरिका ने इंसान को चांद तक ले जाने और सुरक्षत वापस लाने का लक्ष दै किया। अमेरिका के अपोलो 8 मिशन ने अमेरिका के तीन अंतरिक्ष यात्रियों को चांद की कक्षा में पहुचा दिया। ऐसा पहली बार था जब इंसान चांद के इतने करीब पहुच गया था। इसकी बाद वो दिन भी आया जब अमेरिका ने चांद पर इंसानों को उतार दिया। ये मिशन था अपोलो 11। अपोलो 11 के जरिये अमेरिका ने चांद तक ऐसी चलांग लगाई। जिसे आज तक कोई दूसरा देश दोहरा नहीं पाया। वो चलांग थी चांद पर इंसानों का पहला कदा। 20 जुलाई 1977 को अमेरिका के अंफरिक शियात्री नील आमस्टॉंग चंद्रमा पर पैर रखने वाले पहले इंसान बने थे। चांद पर उतरने वाला लूनर लैंडर दो लोगों को लेकर गया था। नील आमस्टॉंग के अलावा बज अल्डरिन भी वहां बाद में उत्रे थे। अपोलो 11 मिशन ने चांद से मून रॉक्स लाकर एक अलद इतिहास रचा। अपोलो 11 मिशन के दोरान करीब 22 किलो सामान चंद्रमा से लाया गया था। इसमें तकरीबन 50 चांद के चत्तानों के टुकड़े और चांद की मिट्टी शामिल थी। चांद पर पहुंचके कि स्पेस रेस आगे भी चलती रही। इस दोर में योरोपियन एजनसी जापान यहां तक की चीन भी कूद पड़ा। लेकिन मून रिसर्च में अगली कामियादी भारत को मिली। वो कामियादी थी। चांद की सेता पर पानी की खोचकी।